दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, अगर आपने Microsoft बिंग से रिवार्ड points को अर्न किया है, आप उसको Redeem नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपने सर्वर को यहाँ पे चेंज करके जो है points को अर्न किया था और अभी आपका रिवार्ड जो है लॉक हो चुका है, आप जो है इंडिया कंट्री में अपने points को भी नहीं अर्न कर पा रहे हैं, साथ ही साथ आप उसको Redeem भी नहीं कर पा रहे हैं। आपने बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखी हैं गाइज, लेकिन उन वीडियो में आपको कोई भी सोल्यूशन नहीं मिला है। तो ये वीडियो खास आपके लिए, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको Redeem कर पाएंगे या नहीं, एकदम सटीक जानकारी देने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो बिल्कुल भी स्किप करके वीडियो नहीं जाना, नहीं तो आप जो ऐसे रैंडमली बहुत सारी वीडियोज़ पे जाते रहेंगे और आपको कभी भी सोल्यूशन नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे गाइज मैं आपको बता दूँ कि माइक्रोसॉफ्ट की जो सर्विसेज है इतनी ज़्यादा घटिया है। यहाँ पे मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि आप फीडबैक एक बार जो है माइक्रोसॉफ्ट को दे दें, साथ ही साथ अपना जो है आईडी पाँच चार पाँच दिन जो है इंडिया कंट्री के सर्वर पे ही लगा के रखें, आप vpn को यूज़ नहीं करें। लेकिन इतना सब कुछ करने के बावजूद जो है गाइज यहाँ पे आपका जो सोल्यूशन है वो आपको नहीं मिला है। माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से भी जो यहाँ पे कोई भी रिप्लाई नहीं आ रहा है, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। तो अभी आप हमारे अकाउंट में देख सकते हैं गाइज यहाँ पे जो है सोलह सौ अट्ठावन points हैं, लेकिन इसको मैं Redeem नहीं कर सकता हूं क्योंकि यहाँ पे जो है हमारा जो है यहाँ पे अकाउंट जो उसको ब्लॉक कर दिया अभी माइक्रोसॉफ्ट ने इंडिया कंट्री में, इसका जो है हम ना Redeem कर सकते हैं, ना ही हम यहाँ पे जो points को अर्न कर सकते हैं। तो अब इसका आखिर में सोल्यूशन क्या है? तो गाइज यहाँ पे जो सोल्यूशन है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है। यहाँ पे मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आप जो है यहाँ पे इन्हीं points को यूज़ कर सकते हैं। हालांकि इंडिया कंट्री में आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप जो है जिस भी कंट्री में जिस भी कंट्री में आपने जो है इसको अर्न किया है, कैसे आप जो उस कंट्री से इस points को यूज़ कर पाएंगे। लेकिन गाइज यहाँ पे प्रोसेस थोड़ा सा लेंदी है और इसके बाद में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने इस अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं, नया अकाउंट बनाना चाहते हैं, वो कैसे बना सकते हैं, क्योंकि अभी इंडिया कंट्री में भी आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं। तो इंडिया कंट्री में आप कैसे अकाउंट्स को बना सकते हैं उसी सेम ईमेल से, सेम फ़ोन नंबर से, क्योंकि अभी आपका जो ये वाला आईडी है वो किसी भी काम का नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे प्रोसेस बता देता हूँ। अमेजॉन डॉट कॉम आपको लिख के सर्च करना है गाइज, क्योंकि जो अमेजॉन डॉट कॉम है वो आपका यहाँ पे जो है इंटरनेशनली जो है यहाँ पे यूज़ होता है। अमेजॉन डॉट इन केवल इंडिया में यूज़ होता है। तो यहाँ पे अमेजॉन डॉट कॉम पे जाना है और यहाँ पे आपको जो है जैसे आपका यूएस कंट्री का जो है यहाँ पे आपने जो है points को Redeem किया है, Amazon gift card लिया है यूएस कंट्री का, तो आपको क्या करना है कि अमेजॉन डॉट कॉम पे जाकर के और यहाँ पे यूएस की एक आईडी बना लेनी है। अमेजॉन से जो है आपको यूएस की आईडी कैसे बनानी है, इससे रिलेटेड आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, वो आप देख लेना। जैसे गाइज आप जो यूएस की एक आईडी बना लेते हैं अमेजॉन डॉट कॉम पे और यहाँ से आपको क्या करना है, गूगल प्ले का गिफ्ट कार्ड खरीद लेना है। लेकिन इसको खरीदने के लिए आपके पास में पच्चीस डॉलर होने चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है पच्चीस डॉलर गिफ्ट कार्ड यहाँ पे कलेक्ट कर लेना है टोटली अपने अमेजॉन अकाउंट में। उसके बाद में यहाँ पे गूगल प्ले कार्ड आपको 25 डॉलर का खरीद लेना है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप चार पाँच डॉलर का करेंगे तो वो यहाँ पे जो है देख लीजिए यहाँ पे मिनिमम जो है आपका पच्चीस डॉलर हो सकता है। तो जैसे आप इसको खरीदेंगे तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे भी आपको यूएस कंट्री का ही आईडी बना लेना है, आपका जीमेल अकाउंट यूएस कंट्री का बना लेना है और उस पर आपको अपना गूगल प्ले कार्ड जो है पे Redeem कर लेना है उसी आईडी पे, और उससे आप जो है गेम्स खरीद सकते हैं या कॉइन्स खरीद सकते हैं गेम्स में या कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब प्ले स्टोर बैलेंस आपको मिल जाएगा। बस केवल यही एक तरीका है जिससे आप जो अपने गूगल जो है अपने अमेजॉन का जो बैलेंस है वो यूज़ कर सकते हैं यूएस कंट्री का, बाकी यहाँ पे कोई भी तरीका नहीं है, ठीक है। तो ये आपको तरीका मैंने बता दिया, आप करना चाहे कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि भाई ये सब करने से ज़्यादा कोई फायदा है नहीं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इसमें झमेला है। तो अब यहाँ पे बात आती है, जैसे बहुत सारे लोग ये भी सोच रहे हैं कि भाई अगर चलो ठीक है जो हमारा पॉइंट्स गया गया उसको हम भूल जाते हैं, लेकिन हम इसी ईमेल से इसी नंबर को यूज़ करके नया अकाउंट कैसे बनाएं, क्योंकि यहाँ पे अभी इंडिया कंट्री का तो कुछ भी कलेक्ट हो नहीं रहा है, ना ही यहाँ पे गिफ्ट शो कर रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है इसको अपने इस अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं, नया अकाउंट जो है इसी ईमेल से बना सकते हैं। तो यहाँ पे गाइस सबसे पहले आप देख सकते हैं कि अभी इंडिया कंट्री में काफ़ी सारी चीज़ें ऐड की गई हैं, जैसे यहाँ पे डेली चेक इन अभी आपको मिल रहा है, जिसमें आप डेली चेक इन करके पॉइंट्स का यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ सर्च टू अर्न तो पहले भी था, लेकिन यहाँ पे रीड टू अर्न भी आ गया, यानी अब न्यूज़ जो है रीड करके भी अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे केवल अगर आप मोबाइल से अर्न करते हैं, यानी अगर आपके पास में पीसी नहीं है, तो डेली आप 100 पॉइंट्स यहाँ से अर्न कर सकते हैं, और डेली 100 पॉइंट्स अर्न करेंगे तो 15-16 डेज में आप जो है आराम से यहाँ पे Flipkart का जो है गिफ्ट वाउचर ले पाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास में पीसी है तो आराम से आप जो यहाँ पे 200 पॉइंट्स डेली अर्न कर सकते हैं और 8 डेज में आप जो यहाँ पे Flipkart का वाउचर ले सकते हैं। तो आपके पास में पीसी है तो आप जो है 8 दिन में आप जो है एक Flipkart का गिफ्ट वाउचर ले सकते हैं। पीसी नहीं भी है तो आप 15 या 16 डेज में ले सकते हैं। कुछ ना मिलने से बेटर है कि भाई कुछ भी आप यहाँ पे अर्न कर पाओ, क्योंकि वैसे भी जो है कुछ नहीं मिल रहा है। अगर आप यहाँ पे एक सर्वर चेंज करोगे बार बार तो फिर से आपका अकाउंट बैन हो जाएगा, तो उससे कोई भी फायदा नहीं है। तो आप गाइज यहाँ पे आप अपना अकाउंट कैसे डिलीट कर सकते हैं वो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल पे जाना है, राइट लेफ्ट कॉर्नर में आपको अपनी प्रोफाइल दिखेगी, उस पर सबसे पहले आपको चले जाना। अब जैसे इस पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सेटिंग के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना देना। इसके बाद में गाइज यहाँ पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे चले जाना। और जैसे ही प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे डिलीट अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे ही आप अपने अकाउंट को डिलीट करेंगे तो आपका डाटा भी चला जाएगा, जो भी पॉइंट्स आपने अर्न किया था वो भी चला जाएगा। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, अगर आप चाहते हैं कि भाई आपके पॉइंट्स से आपको मतलब नहीं है क्योंकि वो किसी यूज़ का नहीं है, तो आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे कंटिन्यू वाला बटन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है और आपका जो अकाउंट है गाइज वो यहाँ पे डिलीट हो जाएगा और यहाँ पे आपका जो है सारी चीज़ें भी चली जाएंगी, जो भी आपके माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से जो है रिलेटेड होंगी वो सब कुछ यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। फिर उसके बाद में आप नया अकाउंट बना सकते हैं, क्योंकि अगर आप जो है सेम अकाउंट सेम नंबर से अलग अकाउंट बनाएंगे तो आपका माइक्रोसॉफ्ट जो है वो अकाउंट भी बैन कर देगा। अब यहाँ पे गाइस देख सकते हैं मैंने एक नया अकाउंट यहाँ पे बनाया है, जो कि है मतलब दूसरे ईमेल से बनाया गाइज। और यहाँ पे देख सकते हैं मैंने 155 कॉइन्स भी यहाँ पे कलेक्ट कर लिए हैं इंडिया कंट्री में, और यहाँ पे हमारे सारे जो है गिफ्ट कार्ड शो कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे हम डेली चेक इन करके भी कॉइन्स ले सकते हैं, सर्च टू अर्न भी है और यहाँ पे न्यूज़ वाला भी है। तो भाई आप जो है अब यहाँ पे कोई भी vpn यूज़ ना करें, जो भी आपने अकाउंट बनाया है गलती करके भी vpn यूज़ ना करें, नहीं तो आपका अकाउंट जो है अगर एक बार फ्रीज कर दिया माइक्रोसॉफ्ट ने तो आप जो है इंडिया कंट्री में कोई भी रिवार्ड नहीं ले पाएंगे, ना ही यहाँ पे पॉइंट्स को अर्न कर पाएंगे। तो जो गलती पहले हम लोगों ने की थी वो गलती अभी आपको नहीं करनी है और यहाँ पे अपने पॉइंट्स को अर्न करते रहना है, क्योंकि अगर आप जो है डेली डेली करके अर्न करेंगे तो अगर आपको मंथली 2-3 कूपन भी मिल जाता है तो वो भी बहुत है यार, फ्री का मिल रहा है यहाँ पे, कौन सा आपको ज़्यादा जो है पैसे पे करने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो गाइज उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ हमारे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में कमाल की वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।